दोस्तों, आज मैं 1500 बच्चों की माँ की कहानी आप लोगों के बीच में लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, 1500 बच्चों को पालने में माँ ने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, कोई कमी नहीं छोड़ी। ये बच्चे कभी रेलवे स्टेशन पर घूमा करते थे, ये बच्चे कभी बस स्टैंड पे घूमा करते थे, ये बच्चे कभी सड़कों पर घूमा करते थे। मगर जब माँ को दिखा और माँ को ये दर्द लगा, तब इन बच्चों को माँ ने अपने आंचल में समेट लिया, इतना प्यार दिया, इतना दुलार दिया, उस आंचल के परचम को ऐसा लहरा दिया कि इनमें से तमाम ऐसे बच्चे हैं जो डॉक्टर बने, जो इंजीनियर बने, जो सरकारी ओहदे पे आज नौकरी कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ महाराष्ट्र के वर्धा में जन्मी सिंधुताई माई की, जो आज के समय में 1500 बच्चों की माँ हैं। उनके पास 300 से अधिक दामाद हैं और 50 से अधिक उनके पास बहुएं हैं। तमाम बच्चों का प्यार और दुलार उनके साथ है। आइए मैं ले चलता हूँ उन्हें उनकी पूरी कहानी आप लोगों को बताने के लिए। 14 नवंबर 1948 में सिंधुताई का जन्म होता है। परिवार की आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर रहती है, बहुत विपन्नता भरी रहती है। उस समय बेटियों का सम्मान घर में, परिवार में नहीं होता। इसलिए सिंधुताई का जब जन्म होता है तो पूरा परिवार उनके खिलाफ हो जाता है। उनके पिता का भी अपमान किया जाता है। उनके पिता को फटे पुराने चीथड़े कपड़े की उपाधि दी जाती है कि इनकी औकात क्या है, इनकी हैसियत क्या है, उनको अपमानित किया जाता है। और इसी के कारण सिंधुताई की माँ का जो प्यार है सिंधुताई को मिल नहीं पाता। जैसे तैसे करके मजदूरी करके उनके पिता अपनी बेटी को चौथी क्लास तक पढ़ाते हैं। आगे उनकी पढ़ाने की हैसियत नहीं होती है। देखिए, जब गरीबी होती है, विपन्नता होती है, तो कैसे व्यक्ति को, इंसान को दुख और तकलीफ़ें झेलनी पड़ती हैं। सिंधुताई के साथ भी वही हुआ। दस साल की उम्र जब उनकी थी, तब तीस साल की उम्र के एक व्यक्ति से उनकी शादी कर दी जाती है। सिंधुताई तैयार नहीं होती हैं, सिंधुताई जाने के लिए नहीं तैयार होती, मगर परिवार के लोग उन्हें धक्के देकर, उन्हें अपमानित करके ससुराल भेजते हैं। दस साल की मासूम बच्ची को सारी दुनिया भर की संसारिक जानकारी भी नहीं होगी, वो अपने ससुराल पहुंचती है। और बीस साल की उम्र जब सिंधुताई की होती है तो वो तीन बच्चों की माँ बन जाती है और उसके बाद जैसे तैसे जीवन यापन करती हैं। एक दिन गांव में कुछ मजदूरी करने वाले लोग सिंधुताई के पास आते हैं और बताते हैं कि मुखिया ने उनकी मजदूरी नहीं ली। सिंधुताई को ये नागवार लगता है और वो पहुंच जाती हैं अधिकारी के पास। अधिकारी से शिकायत करती हैं कि ये कैसा कि मजदूरी कर रहे हैं, उनकी मजदूरी भी नहीं दी जा रही है। उसके बाद मुखिया के खिलाफ जब कार्रवाई होती है तो मुखिया गुस्सा हो जाता है, आक्रोशित हो जाता है और उसने एक षड्यंत्र रचा पति और पत्नी में, अर्थात सिंधुताई और उनके पति में विवाद खड़ा कर देता है। दोनों में बहुत ज़्यादा विवाद होता है। सिंधुताई के पति अपनी पत्नी को घर से निकाल देते हैं अपमानित करके। उस समय सिंधुताई नौ महीने के पेट से थी। उसके बाद वो दर दर की ठोकरें खाती हैं। जब बच्ची के लिए असहनीय पीड़ा हुई, प्रसव पीड़ा हुई, तो एक तबेले में जाकर उन्होंने आश्रय लिया, क्योंकि वहाँ उन्हें कोई रखने के लिए तैयार नहीं था। जहाँ पर भैंसें बंधी हुई थी, सिंधुताई वहाँ पे रहने लगी और वहीं पर दर्द और चीख और पुकार के बाद एक बच्ची को जन्म देती हैं। कोई भी उनके पास आ, आता नहीं है मदद के लिए। ऐसे समय पर कोई उन्हें हेल्प नहीं करता और उसके बाद वो बच्ची को आंचल में लगाने के लिए भी स्थिति में नहीं रहती हैं, क्योंकि उनकी नार को तोड़ने के लिए भी कोई नहीं आता। फिर सिंधुताई अपना साहस नहीं हारती, हिम्मत नहीं हारती हैं और देखिए नियति के साथ कैसे एक पत्थर उठाती हैं और पत्थर उठाकर सिंधुताई पत्थर से मार के उस नार को तोड़ती हैं। नार को तोड़कर जो है सिंधुताई ने अपनी बच्ची को कलेजे से लगा लिया और सिंधुताई ने बोला कि मेरी बेटी, मेरी लाडली, मेरी छोटी नन्ही बच्ची, मैं तुझे प्यार नहीं दे पा रही हूँ, मैं तुझे कुछ दे नहीं पा रही हूँ। ऐसी परिस्थिति में तूने जन्म लिया है कि जहाँ पर भैंसें बंधी हुई, जहाँ एक तबेला है, जहाँ पर गोबर है, जहाँ पर गंदगी है, वहाँ पर मैं तुझे जन्म दे रही हूँ। मैं कैसी अभागन माई हूँ। और उसके बाद सिंधुताई अपनी बेटी को कलेजे में लगाकर, चूँकि ससुराल से निकाल दिया गया था इसलिए अपने मायके पहुंचती हैं। मायके में माँ से फूट फूट कर सिंधुताई रोने लगती हैं कि मेरी बेटी को रख लो, मुझे रख लो, क्योंकि मुझे ससुराल से निकाल दिया गया, मेरे पास कोई आसरा नहीं है। सिंधुताई की माँ ने उन्हें अपमानित करके निकाल दिया, कहा कि जाओ, जब तुम्हें पति ने नहीं रखा तो मैं नहीं रखने वाली। सिंधुताई का मायके से रिश्ता टूट गया था, सिंधुताई का ससुराल से रिश्ता टूट गया था, इसलिए उनके पास कोई आसरा नहीं था, वो जाती भी तो कहाँ जाती। फिर सिंधुताई पहुंची रेलवे स्टेशन पर, जहां पर आश्रय ढूंढने के लिए इधर उधर भटकने लगी। बच्ची को जब भूख लगी, तड़प लगी, किसी तरह से दूध की व्यवस्था की जाए, तब सिंधुताई ने भीख मांगना शुरू किया। लोगों के सामने हाथ पसारा, कुछ लोगों ने तिरस्कार किया, दुत्कारा, कुछ लोगों ने बच्ची के मोह के कारण कुछ मदद दी और फिर जैसे तैसे वो बेटी को पालने लगी। लेकिन 20 साल की उम्र सिंधुताई की थी तो उन्हें डर लगता था, भय लगता था आदमियों से, मनुष्यों से, क्योंकि वो जानती थी कि रात के समय पर कोई भी उन्हें गलत निगाह से देख सकता है। इसलिए सिंधुताई ने आश्रय ढूंढा शमशान घाट में। शमशान घाट में वो रहने लगी और वहाँ पर रात के समय पर किसी तरह से अपना जीवन यापन करती थी। देखिए, जब लोग दिन में आया करते थे तो सिंधुताई को भूत और चुड़ैल माना करते थे। रात में सिंधुताई तन के खड़ी हो जाती थी कि जिससे उनके पास कोई आ ना पाए। और उसके बाद पूरे क्षेत्र में, पूरे मोहल्ले में, पूरे इलाके में ये फैल गया कि वहाँ पर कोई चुड़ैल रहती है, कोई भूतनी रहती है। मगर ये सब सिर्फ और सिर्फ सिंधुताई अपनी बेटी के लिए, अपनी बच्ची के लिए कर रही थी। एक दिन सिंधुताई को ध्यान में आया कि मेरे बेटी की तरह, मेरी तरह बहुत सारे लोग अनाथ में अनाथ होंगे, बहुत सारे लोग बेसहारा होंगे। इसलिए सिंधुताई ने अपनी बच्ची को, अपनी बेटी को अनाथ आश्रम में रखा और फिर बोला कि मैं इन तमाम बच्चों के लिए अब माँ बनूंगी, इन तमाम बच्चों के लिए, अनाथ बच्चों के लिए माँ का आश्रय दूंगी और उन्हें पालना पोसना शुरू कर दिया। धीरे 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 उनका परिवार बढ़ता चला गया और उन बच्चों को प्यार और दुलार देती चली गई। सिंधुताई के पास आज 1500 के करीब बच्चे हैं। उन 1500 के बच्चों को उन्होंने बहुत अच्छी तरह से पालन पोषण किया। उनमें से कई ऐसे बच्चे हैं जो अनाथाश्रम का काम देखते हैं, कई ऐसे बच्चे हैं जो सिंधुताई की तरह उनसे प्रेरणा लेकर अनाथाश्रम चलाते हैं, इन अनाथ बच्चों को रखने का काम करते हैं। सिंधुताई ने एक बात कही अपनी माँ के लिए, जब लोगों ने उनसे सवाल उठाया, जब उन्होंने लोगों ने उनसे प्रश्न किया कि तुम्हारी माँ ने तुम्हें तिरस्कृत कर दिया, तुम्हें निकाल दिया, तब सिंधुताई ने कहा कि अगर मेरी माँ ने नहीं निकाला होता तो आज मैं सिंधुताई माँ नहीं बन पाती, आज मैं 1500 बच्चों की माँ नहीं बन पाती, इन 1500 बच्चों के पालन पोषण के लिए मैं खड़ी नहीं हो पाती, मेरी हिम्मत नहीं होती। इसलिए मुझे अपनी माँ की बातें, अपनी माँ का तिरस्कार जरा भी बुरा नहीं लगता। हाँ, 80 साल की उम्र में सिंधुताई का पति भी उनके पास आया और उस पति ने आश्रय मांगा तो सिंधुताई ने सहर्ष स्वीकार कर दिया, उसे तिरस्कृत और अपमानित नहीं किया, लेकिन शर्त रखी कि तुम अब मेरे साथ रहोगे तो बेटे की तरह रहोगे, क्योंकि अब तो मैं माँ बन चुकी हूँ, सारी दुनिया की माँ बन चुकी हूँ। दोस्तों, सिंधुताई को मदर टेरेसा कहा जाता है, मदर टेरेसा की उपाधि दी जाती है और तमाम ऐसे लोग हैं जो सिंधुताई के दर्शन करने के लिए, जो सिंधुताई से मिलने के लिए बेताब रहते हैं। 280 से अधिक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार सिंधुताई माँ ने जीता है, यानी उन्हें पुरस्कार मिल चुका है, लोगों का प्यार और स्नेह मिल चुका है। आज भी वो कविताएं लिखती हैं, गीत लिखती हैं, कहानी लिखती हैं और जिस जगह पर भी जाती हैं माँ का आंचल फैला देती हैं तो लोग प्रेम और स्नेह के साथ उनके साथ जुड़ जाते हैं। जब बच्चों को आज भी ज़रूरत पड़ती है तो सिंधुताई निसंकोच होकर भीख मांगने के लिए तैयार हो जाती हैं, बोलती हैं कि मेरे बच्चों को, मेरे बेटे को, मेरे बेटियों को कोई तकलीफ ना हो, इसलिए मैं उनके लिए हर समय तैयार हूँ। अपने साथ ही उन बच्चों को लेकर सोती हैं। सिंधुताई माँ के लिए दो शब्द दोस्तों, जो हिम्मत नहीं हारती, जो संकट में घबराती नहीं, वो माँ ही हो सकती है। इसलिए दो शब्द सिंधुताई माँ के लिए कि हर पल में खुशी देती है माँ, अपनी ज़िंदगी से भी जीवन देती है माँ। हर पल में खुशी देती है माँ, अपनी ज़िंदगी से भी जीवन देती है माँ। भगवान क्या माँ की पूजा करो, क्योंकि भगवान को भी जन्म देती है माँ, भगवान को भी जन्म देती है माँ। सच मानिए, भगवान से कम नहीं, देवी से कम नहीं। सिंधुताई माई को बहुत बहुत प्रणाम, बहुत बहुत सलाम, उनके जज्बे को, उनके जोश को। जय हिंद, भारत माता, जय हिंद।